आम सभी भक्त जनों को सप्रेम नमन भक्तो आज एक ऐसे विश्य पर व्याख्यान देने जा रहा हूँ जो कि कई सताब्दियों से पूरे विश्य मानस को पिडित करता आया है और उसका समधान क्या हो सकता है इस विश्य पर भी कुछ प्रकास डालूँगा मैं भी ततकालिक रूप से बात कर रहा हूँ कि फ्रांस की एक पत्रिकाव सारली अब्दो ने काटून छपा था पेगंबर महम्मद का तो उन्होंने पहले भी छपा था और बहुत उसमें मुसल्मानों ने बवाल किया था इस बार भी छपा और बवाल किया हत्यावी हो गई कई लोगों की फ्रांस ने कई मस्जिदों पर ताले लगा दिये फ्रांस का बायकॉट शुरू हुआ तो फ्रांस के राश्पती ने सक्त रुक अपनाया है तूर्की और पाकिस्टान और बंगला देश और कई मुस्लिम देशों ने इसक्ता इस्लामिक अपनायं की बात का का कि फ्रांस का बॉक्ताक के प्रांस को बॉक्टिक्ट कि बउक्षाट का ही्या है बारत से साथ दिया इसका भारत ने फ्रांस के साथ अपनी शामती जताई है कि आतंगवाद को हम लोग किसी कीमत पर बर्दास्त नहीं करेंगे अब यहाँ एक कोई नया मुद्दा नहीं परतीत होता है भले अभी विश्व लगता है जिसे दो खैमे में बट गया हो एक तरफ गयर मुस्लिम और दुसरी तरफ मुस्लिम या एक तरफ आतंगवादी समर्तक और एक तरफ आतंगवादी विरोधी परन्तो हमें यह देखना होगा कि आखे लिया है उत्पन कहां से है और इसका समवास्तिक समधान क्या है फ्रांस काता है कि यह हमारे देश का कानून है और हम किसी धार्मिक कानून के अनुशार यहां बरताव नहीं होने देंगे तो भारत का समधान भी उसी तरह से है कि भारत का समधान एक है उसके साब से यहां किसी धार्म का कानून नहीं चलेगा यह किसी मजहब का कानून नहीं चलेगा ऐसा समझे लेकिन अधि आप इतिहास में गौर फरमाएंगे तो देखेंगे कि ऐसे नियम कानून तो कई देशों में पहले थे लेकिन जहां पर मुस्लिम अबादी बढ़ गई और मुस्लिम सत्ता आ गई वहाँ पर तो इसलामिक कानून रागु होई गया तो यानि मजहब का कानून भी देश का कानून बन गया बन सकता है और बना है तो तक्रीबन पचास से ज़्यादा देश आज जो है मुस्लिम देश है उसी तरह से कई देश अपने कोई शाहिद देश भी काते है तो जाहिर सी बात है कि जो मजभ संपरदाय या धर्म नाम से जो कानून है वे किसी इस्तिती में देश के कानून भी बन सकते है अधी उनके समर्थकों के संख्याज ज़्यादा हो जाए और अधी वे उस पर अडिक हो जाए तो यहां दो बात है तो जहांपर मुस्लिम ज़्यादा हो जाते है वहांपर वे अडिक होई जाते हैं उस पर क्योंकि यह हैं उनके कुरान में लिखा है तो हम पूरी आतंकवादी घटना को अगर हम देखेंगे उस परिप्रेक्ष में जो मुसलिम आतंकवाद है तो उसको हम कुरान में ही पाएंगे और मुहम्मद सहाब के जीवनी में पाएंगे उन्होंने अपने जीवन चक्र में बहुत सारे युद्य के बहुत सारे लोगों को यातना दी बच्चों महिलाओं तक को यातना दी वे उनके आदर्स हैं मुसलिमानों के तो उनके वे आदर्स हो सकते हैं वे सभी के आदर्स नहीं हो सकते हैं अब उनके वे जो आदर्स हैं त वे अपने उस आदर्स को अपने तक सिमित नहीं रखते हैं। वे चाहते हैं कि उनके और कुरान के खिलाब कोई नहीं बोले और वे जिसके चाहिए उसके खिलाब बोलें और चाहते हैं कि उनके खिलाब कोई नहीं बोले में तो आप ऐसे में युद्र की संभवना ऊई जाती है हेसे संगहर्स हो जाएगा और यкого दूसरी के संपत्रे को लूटना चाहते हैं दूसरे तो अपने संपर्दाय को बचाने कोशिज करेंगे। जाहिर सा बात है उनकी इस्तिति रही और रहेगी कि और कुरान में उभी बताया गया कि इसके खिलाप vendor कोई जाता तो मुस्लिम हो। गेर मुसलिम उसे खत्म कर दिया जाया तो जाहिसी बात है कि कोई भी मुसलिम उस कुरान में लिखी भी बातों को बदल नहीं सकता वो चाहता भी हो भी तर से बदलना तो बदल नहीं सकता क्योंकि उसके सजावन में मौत है तो क्या इस्थिति बन सकती है एक इस्थितियाब बन सकती है कि मुस्लिम में जो बुद्धि जीवी वर्ग है वह इन दक्या नुसी बातों को आमानवी बातों को आतार्किक कुतार्किक और अवग्यानिक बातों को खारिज कर दें उसका विरोध करें तो यह उनके अंदर कि सुधार के संभाना हो सकती है लेकिन तब जब कि वे बुद्धि जीवी एक जूट हो और पूरा विरोध करें उसम और वैचारी क्रूप से आज का इंटरनेट का जमाना है हर व्यक्ति कुछ ने कुछ का रहा है कहां कौन कितना प्रतिबंद लगा सकता है कब तक वे इस तरह से करते रहेंगे कहां कहां किस से लड़ते रहेंगे और कितने लोग उसमें बल्दान हैं कौन अपने जीवन को निचावर करता रहेगा अनावस्यक हलाकि उन्हें यह जुटा आसवासन दिया है कि जो मरेगा उसे जन्नत मिलेगी अब जन्नत का कुछ पता ने जन्नत है या नहीं है अल्ला है या नहीं है इसका भी पता नहीं है कजिए ना कХता कोई प्रमाण वे द सकते संद्धारत आकर नहीं उसकते कि इसीलिए बैजिद पर उतारू होते हैं से मारपीट पर सकते उसको नहीं रख सकते उस विसेखोले सिद्ध नहीं कर सकते हैं तो जब नहीं कर प् Casey सब कोशित करते हैं या फिर वह मार पीट करेंगे या कटल्याम करेंगे ऐसा है उन्से उनका भी जीवनरक हो गया हुगा जहिर सी बात हैं जो निश्चित ही गरीब हो जाएगा तो आप देखेंगे कि सभी मुस्लिम देश गरीब थोड़े भी देश हैं जो संसाधनों से अमिर हैं इसी पेट्रोलियूम प्रड़क्ट ज्यादा है तो ठीक है पेट्रोलियूम प्रड़क्ट जब हो जाएंगे तब उनकी स्थिति भी वही हो जाएगे और कुछ जो लिब्रल टाइप के हो गए हैं उन्होंने कुछ अलाव कर दिया है अपने हां तो वहां पर थोड़ी संब्रदी आई है आमोमन आप देखेंगे कि सभी मुस्लिम देश गरीब हैं और उनकी गरीबी के कारण यही कि अन्ON के पास क्या चांस हैं जो आएल प्रड़क्ट्ट्स हैं उसका वी भी कल खो जाए कि ताकि तो जो तेल पर निरवरता कीरीव और और उससे या बुद्धिजी भी हैं या ऐसे लोग हैं जो कुछ समझदार हैं उनको प्रोटेक्शन दे करके और उनको धन मुगया करा करके भी आप जो सही बात है जो इसलाम के हक में है उसको बुलवा सकते हैं तो यह रास्ता उनको अपनाना चाहिए जो गैर मुस्लिम है कि वहां की गरीबी का फैदा उठाना चाहिए इसी अर्थ में कि उनके माध्यम से ही उनके खिलाफ बलूआएं तो वह तरीका हो सकता है अदि गैर मुस्लिम बोलेंगे तो यह विरोधी में बिरोधी सम्झेंगे उसको और उससे खड़े हो जाएंगे तो इसलाम में ही जो है सुधार की संभावना बदलाव की संभावना तलासी जाया यह है दूसरा तो खेर जो युद्ध है हुआ तो है कि युद्ध में युद्धी आप हरा देते हैं तो उसको कंटेंट कर सकते हैं लेकर उसकी विचार धारा को नहीं आपको चल सकते हैं आपको उनकी विचार धारा है कुरान या मुहम्मद के जीवन के जो सरीयत है तो उसमें जो जो खामिया है उसको आप फिल्म के माध्यम से या उपन्यास के माध्यम से या किसी भी साहित के माध्यम से या इंटरनेट के जरीए वीडियो से कैसे भी उसके आप खंडन में आप बोलें इसका भी असर पड़ेगा जो तर्पूर होना चाहिए और मानवी होना चाहिए जिसमें कि मुसल्मानों का ही हित छिपा हो और उनका कैसे आहित हो रहा है उस किताब को मानने की वज़े से यह भी बतलाना जरूरी होता है और तीसरा जो वेश्ट कर सकता है जिस पर उसको सोध करते रहना चाहिए वह यह है कि तक्नीक के जरिए माइंड के पर कंट्रोल करके आप उसको माइंड को बदल सकते हैं तो वह तक्नीक निकालिए कि यहीं से बैठे बैठे कंपूटर टेकनलोजी से मनुस के दिमाग को बदल दे और ऐसे में आपके पास वह टूल आ जाएगा कि आपको कोई विरुद नहीं करना पड़ेगा और वहीं से बैठे बैठे बदल देंगे मुसल्मानों के विरुद में बहुत सारे देश खड़े हो चुके हैं बहुत सारी सब्वेताओं को मिटाते हैं उनके साथ मिल जूल करके रहना पसंद नहीं करते बलकि उसके विरुद में खड़े होते हैं क्वилось कि उनको बदलना होता है कि उनके साथ मिलते जूलते भी हैं तो इसलिए कि कभ मुका पाकर लड़कियों को ले जाएं जिसको लफ-जिहाद भी बोलते आगे कभ जो है इनका धन को हट्या कर लें कभ इनν से ठंक लें कुछुछ कब चूरी कर लें कब इनके हां बंबिस फोट कर दें कब गला रिद्द तो वे मिलते जूलते भी हैं तो ऐसे मिलते हैं तो एक अब इस वस्थनियता का महौल वे खड़ा कर दें अपने लिए उनमें भूत मुस्लिम अच्छे हैं लेकिन वे अच्छे हो करके क्या करेंगे निवार हैं उनके लिए अच्छे होकर के भी बचाव नहीं कर सकते हैं ना अपना ना दूसरों का कि वे तटस्त तरह सकते हैं कि लेकिन कि कुरान या इसलाम के विरुद्ध में नहीं खड़े हो सकते हैं भले वो कुरान कितना भी गलत हो जाए तो यह जो उनके लाचारी है इसका तोड़ निकालना पड़ेगा यह बहुत बड़ा पॉइंट है कि किस तरह किसे ऐसे गुरुप को खड़ा किया जाए जो वहीं पर्रा करके उनके खिलाब बोले और उसमें परिवर्तन की बाहर बयार ले आए तो उनके जीवें में बाहर आ जाई अनथा और शिक्षा धन्स उनके शिक्षा भी अधूरी होती है अधि वह विज्ञान को कुरान में अप्लाई नहीं करते है थे सरीयत में अप्लाई नहीं करते हैं यहनी मुस्लिम होने के कारण कुरान को मानता ही रहता एं इस पर वह कभी कोशेंट मर्क में उठड़ा करता है बलकि अपनी पुलब्दी के लिए वो कुरान को ही जिम्मेबार मानता है वो यह सोचता है कि जी कि अल्ला के किरपा से ही मैं कुछ खोज पाया ऐसा वो मान बैठता है जबकि वो सिद्ध नहीं कर सकता खुद कि अल्ला है अलाकि विग्यान सिर्फ सिद्धी पर यकिन करता है प्रवाणित अपनी कर सकते हैं उसको मानने का कोई आपका अदिकार नहीं है तो वह सुखोनी कर पाता है और जी हम करने वाई ले शूठी आसथा तो यह का कैसे मार्थप को मुष्पान ने कि समर्थक होते वे उसका कि जंड़ा बरदार होते वे भी वह इसलाम की बात जहां आती है वहां पर वह आँख बंद कर लेता है और वह उसी तरह अन्विश्वासी हो जाता है जिस तरह से वहां एक अनपढ़ जाहिल व्यक्ति अन्विश्वासी है यह उसकी मजबूरी है यह जान का भय है जो ऐसा कराता है अधि जान का भय नहीं होता अधियह प्रावधान नहीं होता कि जो इसलाम के खिलाब बोलता है उसको मार दो तो वह अग्यक्तियावस ही बोलता लेकिन उसे भय हर कोई अपने जान मचाना चाहता है वो जानता है वाज में जीना चाहता है और वह जीने का वह उसे असत्य का समर्थक बनने के लिए मजबूर कर देता है तो अब जो है जो दूसरे देशें उनके सामने आशे हैं तो इसका खंड़न उसे करना चाहिए ऐसी सुरक्षाइ उने चाहिए जो उनके जो इतने उसमें जागरुक हो गया है इतने शिक्षीत हो गया है कि उस शीको रख सकते है उनको सुरक्षा देजे वहाँ पर गरीबी जितनी फैलेगी, उतना ही ज्यादा वे गैर मुसलिमों की बात मानेगे, और ज्यादा का प्रांस की बात है, प्रांस काता है, हमारे हनियम कानून ऐसे है, प्रांस के राश्पति ने ये भी बयान दिया कि हम काटून के समर्थक नहीं है, लेकिन अभी व्य है यहां पर लेकिन एक कल्पना कीजिए कि मुस्लिम अबादी अगर बढ़ती चली गई चाहे धर्म पर वतन कराकर आकर करके धीरे धीरे चाहे बच्चे पैदा करकर करके तो फिर फ्रांस का समयधान नेरा जाएगा वह फिर इसलाम का समयधान बन जाएगा कि जब उनके संख्यादा हो जाएगे फिर आवा आपके नहीं सुनेंगे वे वहां उनके सांसद बिधायक पहुंचते ही वे उसको बदल देंगे फिर कौन बोलेगा जो बोलेगा वह मारा जाएगा तो यह प्रांस के अभी राश्पति सोच सकते हैं अगर कि यह समयधान ऐसा साही रहा जाएगा और काते हैं कि जिसको यह समयधान पसंद नहीं इस देश से चला जाए अगर मुसर्मानों की यह मजबूरी है तो वहां रहेंगे और गुब चुब रुप से अपने उस अंजाम को देते रहेंगे और उन्हें ठीक है आज से भकता नहीं मिलेगी सौबर उसके लिए इन उपायों को करना है कि कि उनकी गरीबी का फैदा उठाना है कि दूसरा उनमें जो जागरू को सिक्षित है उनको आपको संरक्षन देना है और उनको प्रोप्चाहन देना है उन्हें पहचान देनी है उन्हें इनाम देने हैं उन्हें धन देने हैं ताकि वै प्रेस्टमेंट उसमें करना पड़ेगा अन्य था उसको रोकरने जा सकता है और तिसरी बात जो कि बिना इन सब कर सकते हैं तरंगों के माध्यम से दूर कर सकते हैं तरंगों के माध्यम से अच्शन को भी बड़ी बढ़ी अबादि को कर सकते हैं लेकिन इसे भी बड़ा फाब्लम को घड़ा हो जाएगा जिसके पास तकनिक आ जाएगी वे पूरी माना वता को गुलाब बना लेगा कि ऐसा गुलाम की जिनको अपने गुलामी का भी पता नहीं चलेगा यह सब संभावनाएं है तो इस इस विपदा में जबकि और वह प्रोसेस चल रहा है वह अनुस्वंधान चल रहा है सोद चल रहा है और वह आज ने तो कल होई जाएगा पर वगा higher और जिस व्यक्ति या गृप के पास तक्तिया हासिल होगी वो सब पर लागू करेंगा उस बात को कि मरव सब्भयता भाट तेजी से जब इस गाए न कई कई रोबोट्स बनाय जा रहे हैं कि रोबोट्स यूद्ध करेंगे और मानुओं पर हावी हो जाएंगे अब मानुओं को वहाँ लड़ने की ज़रुद्ध नहीं है वह स्वेंच जाकर लड़ेंगे तो रोबोटईक्स एट्पार्ट्मन वह थेजी से बढ़ रहा है और बहुत साय कमपन्या इसमें एक से ल capacities योaster हो सकते हैं यहuğ lose सबभ vert कि यह सब्देद अगर रोवेबोट्स बीन कि हाथ लगए तो क्या होगा सोच सकते वो कितना को मार देंगे और इसके बाद फिर है कि जंजिनेरिंग क्लोनिंग च्ऽेखनलोजी को ब्रूद कर दो कि अभादी बढ़ाइद है कए कि पैडा किया शकते हैं त रह पेme प्लेटा की जा सकते हैं एक विचारफ हरा कि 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 अब भी चैस देग सकते हैं वो आषए के प्रक्षे तो वह तकनिक का सकती वह स्थी एए और गहरा कैश्यकन के निए तो वह तकनिक कभी आगा होसकती है तो कि वह तु आर्ट बट को सिक्षाओं अमकि आगे करेगि én तो उस दिमाग को पहले ही बदल दिया जाए यह मानव समाज को पुरे विश्ट को इस्टेप लेना है यह परिशानी नहीं आई होती अगर हजारों वर्सों पहले सारे जब रजवाणों का समय था तो वे एक जूट हो करके हमला किये होते जब इसलाम का उदय हो रहा था उस वक्त ही तो हो सकता है कि आज विश्ट को यह नहीं देखना पड़ा होता लेकिन अब विश्ट एक जूट हो रहा है और नहीं होगा तो आगे होना पड़ेगा उसक जो आतंगवादी चार हैं इसलामिक आतंगवादी वह तो होगा फिर तो एक जूटता आज के लिए निवार है और एक जूट हो करके एक्शन लेना निवार है और हर छेतर में एक्शन लेना पड़ेगा तब जाकर के आप इसे कंटेंट कर देंगे मान सिर्फ जो है एक इतने माततर से हर नहीं होने वाले की अधान संक्या पर दारित हैं यहां संधान बदले जा सकते हैं संद्धान कोई सारवोमिंग चीज नहीं आ जसकी ज़्यादा हो जाएगी उसके बदल दिया तो भार्त का समेदान बदल जाएगा फ्राइ। As कि वह तो कि इस्लामिक जन संक्या पर निर्बा करता है वह जहां बढ़ेंगे वहां बदल जाएंगे बंगलादेश का समिधान उजारन है पहले बंगलादेश सेकुलर था लेकिन बाद में जब उनकी संक्या बढ़ गई हिंदू की संक्या प्रतिसार से लेकर के दस परिशत अब बदल गए समिधान तो इस तरह से समिधान बदल जाएंगे भारत का समिधान अगर मुसलमानों की अबादी बहुत ज्यादा हो जाए इतना कि वह गवर्मेंट बिढाने लग जाएं तो समिधान बदल देंगे वह कोई बहुत बड़ी बात नहीं है तो इसमिधान पर जूट हो करके एक्सनल लेना है जो आज से हजारों साल पहले लिए थे वहाव लेना है और यह जो युद्ध का जो माहल खड़ा की है कि युद्ध करके उनको मार देना यह हमें समझता हूं कोई उपाई नहीं है कहरी मुसलिमों की तरफ से हलांकि युद्ध हो जाएगा त उसरीयत बदलना होगा। ऊको एड्वांस बनाना पड़ेगा, कर उनकी सोच को एड्वांस बनाना पड़ेगा। कुछ और इसके अलावा भी कोई कोई सकती है तो विव वे उन सबीठीकों को उसपर लागो करना पड़ेगा कि नहीं को भुठिम्हाए ना पड़ेगा चाहिए जो कट्रपंती confusing है उनके खिड़े हो सके आवाज उठा सके कि भईया आब हम लोगों को जीने दो अब हमेलों को रहने दो हमारे बाल बच्चों को रहे दो उनको हम लोग के हातों से मत मरवाओं ऐसा जब समानaten इनको कह सके सकेगा यह उनकी एक यूटता होगी तब जाकर के उनके वीटली होगा अन्यथा फिर आप तक्निक से उन्हें बदर पाएंगे पैसे दे करके भी उनको बदर सकते हैं कुछ को तो जो भी आप करें लेकिन यह अब अनिवार च्छाना आ गया करने का अन्यथा जानमाल की तो नुकसान तो कितने करोणों लोग अब तक मारे जा चुके हैं उस को गर देखेंगे इस्लामिक त्यास को तो और आगे भी कितने अभी मारे जाएंगे यह बहुत पूरे विश्व समुदा एक बहुत अजीब खतरनाक मुहाने पर खड़ा है और यह एक ऐसा विस्पोट है जो कि अब होना ही चाहता है यह वैचारिक विस्पोट है जो कि खुल करके तो पहले भी आये था लेकिन अन्य लोग उस वक्तना ख़तरा नहीं महसुस कर रहे थे जो दूर दूर थे क्योंकि इसलाम अभी पहला नहीं था उसके विसे में भरांतियां थे अब भरांतियां नश्ट हो रही है अब लोग जान रहे है कि वास्तन कुरान में क् रहता इसलिए अब इनको गर बचना है तो इनको एक जूठा करेक्शन लेना होगा अन्य था विनास के लिए तैयार होना होगा ओमारी